Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज का भी जो वीडियो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो लोग हमेशा कहते हैं कि मेरे तो हर समय ऑन टाइम पीरियड होते हैं, फिर भी मुझे Eggs नहीं बन रही है, मेरे मेरा जो है मैं कंसीव नहीं कर पा रही हूँ। अब एक्चुअली बात क्या होता है कि नॉर्मल हम मिडिल क्लास फैमिली लोग या लोअर मिडिल क्लास फैमिली लोग हर महीने तो फॉलिकल स्टडी के लिए नहीं जा सकते ना, और फिर हर महीने ब्लड टेस्ट वगैरह नहीं कर सकते ना कि हमारी बॉडी में क्या प्रॉब्लम है। तो कुछ यहाँ पर मैं चीज़ें बताऊंगी जिससे आपको समझ में आएगा कि इस महीने हमारे अंडे नहीं बने हैं क्योंकि हमें ये ये दिक्कतें दिखाई दे रही है। तो मैं आपको कुछ तीन रीज़न आपको देने वाली हूँ जिससे आपको समझ में आएगा कि आपको इस महीने अंडे नहीं बन रहे हैं या नहीं बनने वाले हैं, तो आप नेक्स्ट मंथ भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, फॉलिकल स्टडी में हमें पता चलता है कि हमारे अंडे बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, या फिर किसी बॉडी की कोई प्रॉब्लम की वजह से, हमारे ब्लड के या हार्मोन्स की किसी प्रॉब्लम की वजह से हर महीने अंडे नहीं बन पा रहे हैं। तो आइए हम इस पर बात करेंगे ठीक से। सबसे पहले मैं एक डाउट क्लियर कर दूं आप लोगों का कि हर महिला को ज़रूरी नहीं है कि पीरियड हमेशा ऑन टाइम आए तो हर महीने अंडे बने ही बने। किसी महिला को बारह महीने में बारह महीने अंडे बनते हैं और किसी महिला को बारह महीने में कोई दो महीने ही अंडे बनते हैं। ये सबका बॉडी स्ट्रक्चर अलग है, इसलिए सब में अलग-अलग होता है। मुझे ये कैसे पता चला? जब मैं कंसीविंग के लिए ट्राई कर रही थी तब मेरा भी यही हाल था कि हर महीने मेरे अंडों का साइज सही नहीं होता था और मैं टेंशन होती थी कि क्यों अंडों का साइज सही नहीं हो रहा है। तो डॉक्टर ने बोला कि ये नॉर्मल है, बारह महीने में बारह महीने आपको ऑलवेज परफेक्ट साइज का Eggs बने ऐसा नहीं होता है। हर बॉडी अलग होती है, किसी को सिर्फ साल में एक महीना कोई अंडा बनेगा। अब हम नॉर्मल हो गए, हमें कैसे पता चलेगा कि उसी महीना में अंडा बनेगा? तो हमें पूरा बारह महीना हमें थोड़ी ना फॉलिकल स्टडी हम करवाते रहेंगे, बताओ। तो कुछ चीज़ें हैं जो आप खुद से ऑब्जर्व कर सकते हैं अपनी बॉडी पर, तो आपको समझ में आएगा कि मेरे इस महीने अंडे बनेंगे या नहीं, और बनेंगे तो हमें ट्राई करना चाहिए। तो सबसे पहला है आपका पीरियड डेट। अगर आपका जो सर्कल है वो इक्कीस दिन का हो, चौबीस दिन का हो, अट्ठाईस दिन का हो, तीस दिन का हो, जितने भी दिन का हो वो ध्यान रखना है। और नेक्स्ट मंथ जब आपका पीरियड आ रहा है, जैसे अब एक तारीख गया मेरा पीरियड डेट गया, अब नेक्स्ट मंथ अगर मुझे ट्राई करना है तो मैं सबसे पहले अपने पीरियड डेट को देखूंगी तो कि वो कितने दिन पे आ रहा है। मेरा अट्ठाईस दिन का सर्कल है तो मुझे अट्ठाईस या तीस दिन पे आ जाना चाहिए, जिससे कि मैं अपने जो फॉलिकल स्टडी या ओव्यूलेशन के डेट को मैं सही से मेजर कर सकती हूँ, काउंट कर सकती हूँ, ठीक है। तो मेरा आएगा, अगर ऑन टाइम आया तब तो ठीक है, और नहीं अगर बहुत इधर मतलब बहुत पहले या बहुत बाद में आया तो उस उस मंथ निश्चित है कि आपके Eggs नहीं बनेंगे, और बनेंगे भी तो सही साइज़ के नहीं बनेंगे, ठीक है। तो डेट जो आपका पीरियड सर्कल है वो बहुत डिपेंड करता है। दूसरा क्या डिपेंड करता है कि आपका जो पीरियड फ्लो है वो कैसा है। अब रेगुलरली मुझे फर्स्ट एंड सेकेंड डे पर बहुत बहुत हैवी फ्लो होता है शुरू से लेकर आज तक। अगर किसी महीने में ना मुझे फ्लो नहीं होता है तो इसका मतलब ये है कि मेरा जो पीरियड है वो सही से नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये है कि मुझे हार्मोनल इशू इस महीने कुछ हो रहे हैं, इसलिए Eggs सही से नहीं बनते। आप लोग भी देखना कि जब आप लोग के नॉर्मल पीरियड्स आते हैं, हर महीने में एक जैसे पीरियड्स नहीं आते हैं, कभी-कभी बहुत ज़्यादा होते हैं, कभी-कभी बहुत कम होते हैं, और, और कभी-कभी नेचुरल जैसे आपके स्टार्टिंग से चले आए हैं वैसे ही होते हैं। तो ये नॉर्मल है। अब क्या है कि ज़रूरी नहीं कि आपको इंटरनल कोई हार्मोनल प्रॉब्लम मेजर हो गया है, ऐसा कुछ नहीं है। समटाइम हम थोड़ा स्ट्रेस में रहते हैं या हमारी लाइफस्टाइल थोड़ी इधर उधर हो गई या हमारे नींद में भी प्रॉब्लम आई, तो वो सारा आपके हार्मोन्स पे जाता है और वो आपके पीरियड पे इफेक्ट करता है। तो ये ध्यान रखिए, ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत बीमार हो गए, हार्मोनल प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है, वो उस समय हो गई हो गई, लेकिन नेक्स्ट मंथ आप ठीक हो जाओगे, ठीक है। थोड़ा सा खुद पे ध्यान रखो। अच्छा, तीसरा चीज़ क्या है? तीसरा चीज़ है कि हमें पीसीओडी है, पीसीओएस है, अब हमारे पीरियड ही नहीं आएंगे तो हमें Eggs बनेंगे कैसे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप डिटेक्ट कर रखे हो कि आपको पीसीओडी या पीसीओएस है तो सबसे पहले इसका इलाज कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आपके अंडे को बनने ही नहीं देता। दूसरी, अगर आपको थायराइड की भी प्रॉब्लम है तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बहुत लोग क्या है ना, हम फीमेल है ना, हम लोग बहुत ही केयरलेस होते हैं अपने लिए। तो अगर हमारे थायराइड जो है वो बॉर्डर लाइन हो तो हम लोग मेडिसिन लेना प्रेफर नहीं करते। सबसे पहले अगर बॉडी में कोई परेशानी हो तो जब तक अत्ती नहीं हो जाती तब तक हम तो डॉक्टर के पास जाएंगे नहीं। और थायराइड में जब तक बॉर्डर लाइन है तब तक चलता है, कुछ नहीं है बॉर्डर लाइन पे है, मैं कंट्रोल कर लूँगी, हम मेडिसिन नहीं लेते, है ना। लेकिन मेडिसिन लेना चाहिए। और अगर आपकी थायराइड ख़त्म भी हो जाती है तो भी डॉक्टर आपको जब तक कोर्स बोले तब तक आपको कंप्लीट करना चाहिए। थायराइड अगर बॉर्डर लाइन है और कंट्रोल में है तो आपको कंसीव करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपके Eggs भी बनेंगे। लेकिन अगर थायराइड थोड़ा भी बड़ा हो गया या आपके अंदर कोई भी हार्मोन्स का गड़बड़ हो गया, एएमएच आपका कम या ज़रूरत से ज़्यादा हो गया तो भी आपको कंसीव करने में और प्रॉब्लम हो गई। आपकी प्रोलैक्टिन हार्मोन भी अगर अप एंड डाउन हो गई तो भी आपको प्रॉब्लम होगी। तो हार्मोन को बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी है। पीसीओडी और पीसीओएस पेशेंट के लिए मैं बोलूँगी सबसे पहले आप अपने हार्मोन्स पे कंट्रोल करो, उसके बाद आप कंसीव करने के लिए सोचो। तो यहाँ पे मैंने मेजर तीन लक्षण जो है वो बता दिए जो आप, आप खुद से डिटेक्ट कर सकते हो आपकी बॉडी में।
और आप, आपको समझ में आ जाएगा कि इस महीने हमारे Eggs बनेंगे या नहीं बनेंगे, ठीक है। बाकी ओवल्यूशन वाले सारे वीडियोस तो मैंने बना ही रखे हैं, आप लोग वो चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक और शेयर कर दो। चैनल पे फर्स्ट टाइम आया हो तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाना, और ऐसे ही हमें बहुत सारा प्यार देना, अपने प्यारे प्यारे कमेंट देना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.